आज हम आम का चटनी बनाएंगे। इसे आप आम का लौजी भी बोल सकते हैं। बहुत ही आसान है बनाना। आम का सीज़न चल रहा है तो एक बार इस रेसिपी को बनाना तो बनता है। मैंने इस वीडियो को बनाने आपका टाइम कैसे बचेगा उसका ध्यान रखा है। कम टाइम में आप कैसे इस चटनी को बना सकते हैं वीडियो में मैंने वो बताया है। चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहली बात है वो है ये आम को नमक और हल्दी डाल के रखना। इससे आपका बहुत सारा टाइम बच जाएगा। इस तरीके से थोड़ी देर रखने से आम सॉफ्ट हो जाता है और आम को ऐसे छोटे टुकड़ों में काट लें। चलिए अब झटपट से चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर पैन को गरम करेंगे और उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। ज़्यादा तेल इसमें नहीं लगता है, कम ही तेल डालें। थोड़ा सा तेल डालें, आप एक चम्मच तेल भी डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर इसमें Panchforan डालेंगे। Panchforan बाज़ार में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाता है। Panchforan नहीं है तो आप जीरा, राई और कलौंजी डाल दें। उसके बाद यहाँ पर सूखी लाल मिर्च डालेंगे, बहुत ज़रूरी होता है। और यहाँ पर मैं एक तेज पत्ता डालूँगी। इस चटनी को बनाने में इसी सब फ़ोरन का आप इस्तेमाल करें, बहुत स्वादिष्ट बनता है इससे। और जब आप इस फ़ोरन को तेल में पकाते हैं तो उसको अच्छे से पकने दें, कच्चा में नहीं डालें। सौंधी सौंधी खुशबू आएगी जब अच्छे से मिर्ची भुना हुआ रहेगा। और मिर्ची को तोड़ कर डालें, इससे मिर्ची का तीखापन तेल में आएगा। तो यहाँ पर हमारा फ़ोरन अच्छे से पक गया है। अब आम को जब आप हल्दी नमक लगा के रखते हैं थोड़ी देर तो उसमें से पानी रिलीज होता है। तो उसके बाद आप क्या करें, आम को थोड़ी देर निकाल के दूसरे बर्तन में रखते हैं। उस बर्तन में आम को नहीं रखें, जिससे आम का जो एक्स्ट्रा पानी होगा, नमक होगा, वो निकल जाएगा। उसके बाद आम का आप चटनी बनाएं। और यहाँ पर आम को एक मिनट के लिए ऐसे ही खुले में चला लेंगे, जिससे जो थोड़ा बहुत पानी होगा ना वो जल जाएगा, मतलब पानी नहीं रहना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा नमक डालेंगे। यहाँ पर आपको बिल्कुल ही कम नमक डालना है, एक चुटकी नमक डालना है। देखिए मैं कितना थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। ये दो आम है मीडियम साइज का। नमक डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर अच्छे से इसको मिलाएंगे। आम में नमक अच्छे से मिल जाए उतना तक मिलाना है। इस तरीके से आप फ्लेम को हाई पर रखें और इसको लगातार चलाते रहें, आम पकते रहेगा साथ साथ। मसाले डालेंगे। मसाले में यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चौथाई से भी कम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा यहाँ पर धनिया पाउडर डालेंगे और सौंफ का जो पाउडर है वो एक चौथाई चम्मच डालेंगे। ये सौंफ का पाउडर है, ये थोड़ा सा ज़्यादा डालना है, इससे इसमें बहुत बढ़िया स्वाद आता है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बीस तीस सेकंड के लिए इसको अच्छे से चला लें। यहाँ पर इसको ज़्यादा देर भूनना नहीं है मसाले को, बस ऐसे ही आम में मसाले को मिला लेना है। और यहाँ पर चीनी डाल लेना है। दो आम के लिए यहाँ पर मैं चार चम्मच चीनी डाल रही हूँ। आम को आप चेक कर लें, आम ज़्यादा खट्टा है तो चीनी थोड़ा ज़्यादा डाल दें और आम ऐसे नॉर्मल है, चार चम्मच में अच्छे से मीठा हो जाएगा। तो यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, आम को आपको चेक करते रहना है कि आम नीचे से लगना नहीं चाहिए, चटनी जलना नहीं चाहिए, ये सब ध्यान रखना है। और इसके बाद हम यहाँ पर स्वाद और भी ज़्यादा बढ़े उसके लिए गुड़ डालेंगे। गुड़ आपके पास है, थोड़ा सा गुड़ ज़रूर डाल दें। एक तो मिठास बढ़ जाएगा, दूसरा गुड़ का जो स्वाद है ना वो चटनी में बहुत बढ़िया आता है।
इस तरीके से आम का चटनी जब आप बनाते हैं गुड़ और चीनी मिलाकर, तो दोनों से आम का जो स्वाद है बहुत बढ़िया हो जाता है। तो एक बार आप इसको ज़रूर डालें। बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढक के पाँच मिनट पकाएंगे। आँच को थोड़ा सा कम कर दें, पाँच मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको पकने में। यहाँ पर देखिए पाँच मिनट बाद चीनी अच्छे से मिल जाता है आम में, और जो हमने गुड़ डाला है गुड़ अच्छे से पिघल गया है। आम को आप चेक कर लें, आम सॉफ्ट हो जाना चाहिए। तो आम को एक बार स्पून से आप देख लें, आम सॉफ्ट हो गया, इसका मतलब हमारी जो चटनी है वो बन के तैयार है। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट हमारी आम की मीठी चटनी बन के तैयार है। यहाँ पर ये हमारी aam ki launji बोले या आम की मीठी चटनी बोले बन के तैयार है, जिसको बनाने में आपको पाँच से सात मिनट लगेगा। अगर आपका आम पहले से तैयार है तो इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इस रेसिपी को आप किसी भी डिश के साथ साइड में रख कर खा सकते हैं, जैसे अचार चटनी खाते हैं उस तरीके से आपके खाने का स्वाद बढ़ा देगा। वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो हमें कमेंट ज़रूर करें, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।